हमारे YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ में सरपंच और पंच बनने के लिए अर्हताएं अर्थात योग्यताएं क्या है, पूरी जानकारी इसमें जानते हैं। छत्तीसगढ़ में पंच या सरपंच बनने के लिए सबसे पहला जो प्रमुख योग्यता होता है वो होता है मतदाता सूची में नाम दर्ज होना चाहिए। इसके अलावा उम्मीदवार कम से कम 21 साल पूरा कर चुका हो, लाभ के पद पर न हो अर्थात सरकारी नौकरी में नहीं होना चाहिए, मानसिक रूप से बीमार न हो, कोई भी मानसिक बीमारी नहीं होना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने किसी भी जगह पर अर्थात भूमि पर अतिक्रमण न किया हो। इसके अलावा पंचायत की कोई भी राशि देना सरपंच के ऊपर या पंच के ऊपर बाकी न हो। इसके अलावा नशीले चीज़ों से संबंधित अपराध का दोषी न हो। यदि सरपंच कोई बनना चाहता है तो ये उसके लिए न्यूनतम अर्हताएं हैं। यदि ये सभी क्राइटेरिया को कोई उम्मीदवार पूरी करता है तो वो पंच या सरपंच बन सकता है। यदि जानकारी आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें।